दोस्तों, मैं आपका दोस्त Radheshyam Bhavsar. तो Bike From YouTube Income, ये जो आज की वीडियो जो है ना, तो ये जो YouTube Income है ना, इस चैनल की नहीं है। ये चैनल अभी अभी शुरू हुआ है और नया चैनल है, और नए चैनल में नए चैनल से पैसे कमाना बहुत ही मुश्किल है आज के दौर में। तो फिर मेरा और एक यूट्यूब चैनल है राधेश्याम भावसार, लॉन्ड्री बिजनेस से रिलेटेड हम वीडियोस बनाते हैं। काफ़ी सारे मैंने कम से कम नौ सौ आठ सौ नौ सौ वीडियोस बनाए हैं उस चैनल पे। तो उस इनकम की बात मैं कर रहा हूँ। अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ ऐसे सब्सक्राइबर है उसमें। तो बाइक मैंने YouTube Income से कैसे ली, कोई बड़ी बात नहीं है इंस्टॉलमेंट में बाइक लेना। अभी तो लोग फ़ोन भी इंस्टॉलमेंट में ले लेते हैं। तो मैंने बाइक ली। फर्स्ट मेरा जो यूट्यूब मोनोटाइज हुआ, मुझे जब थोड़े बहुत पैसे उससे आने लगे तो अचानक से मेरा पेमेंट बंद हो गया। वो एड्रेस वगैरह की गलती थी या कुछ था पता नहीं, तो मेरा पेमेंट बंद हो गया। मेरे मेन चैनल पे मैंने इससे रिलेटेड बात की है, तो एकदम से चार पाँच महीनों का जो पेमेंट है ना, थोड़ा कम थोड़ा ज़्यादा ऐसा करके एकदम से मुझे थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास एकदम मेरा पेमेंट आ गया। बीच में बहुत बार पेमेंट आके मेरे डिस्ट्रिक्ट लेवल की बैंक पे आके वापस जाता था। तो मैंने सोचा अभी क्या करना है, मेरे को एक बाइक की रिक्वायरमेंट थी और एक नया फ़ोन की रिक्वायरमेंट थी, तो मैंने ये फ़ोन उसी से परचेस किया है। कैश जो वहाँ से आया ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में ये मैंने फ़ोन ले लिया, जिससे मैं अभी वीडियो शूट कर रहा हूँ। J eight Galaxy J eight इस फ़ोन का नाम है। तो ये फ़ोन मैंने बीस हज़ार रुपये में परचेस किया। फिर और मुझे मेरे पास पंद्रह बीस हज़ार रुपये ये थे, कुछ शॉप के थे थोड़े बहुत पैसे, तो मैंने इंस्टॉलमेंट में बाइक ली। अभी मेरे को पता था कि इंस्टॉलमेंट अभी तो डाउन पेमेंट हम यूट्यूब का जो इनकम आया है उससे कर देते हैं, बाकी उसके बाद में जो इंस्टॉलमेंट रहेगी हमारे शॉप से या कुछ इधर उधर कर से करके हम मैनेज कर लेंगे। इससे पहले मेरे पास स्प्लेंडर भी था, वो भी मैंने इंस्टॉलमेंट में ही ली थी, शॉप के पैसों से ही वो बाइक मैंने फ्री कर दी थी। तो पल्सर यू जी फाइव तब नया ही निकला था, tweendisc वाला बाइक, काफ़ी इंप्रेसिव बाइक था, आज भी है, आज भी काफ़ी अच्छी चल रही है। दो साल इस बाइक को कंप्लीट हो गए दोस्तों। और मैंने तब उसका जो लोन लिया था ना, फिफ्टी एट थाउजेंड लोन लिया था बैंक से, और जुलाई में लिया था, जुलाई दो हज़ार अठारह में मैंने ये बाइक लिया था। और ये बैंक लोन का जो टाइमिंग होता है ना लोन का, तो वो तीन साल का था, मैंने दो साल में फ्री कर दिया। अभी कैसे कर दिया वो मैं आपको बताता हूँ। तो मुझे जो फर्स्ट पेमेंट आया था, फर्स्ट मतलब सेकंड या थर्ड पेमेंट मेरा आया था, अटक गया था दो चार पाँच महीने का, एकदम से thirty five thousand thirty six thousand ऐसा कुछ आ गया। तो मैंने फ़ोन और बाइक इंस्टॉलमेंट पे ले ली। बाइक इंस्टॉलमेंट में ली मैंने, फिर हुआ क्या, मेरा वापस से कम से कम अठारह महीनों के लिए मेरा यूट्यूब का पेमेंट बंद हो गया। अठारह महीने तक मुझे आया नहीं। मैंने मेन चैनल पे वीडियो इसकी बनाई है। अभी यूट्यूब का पेमेंट रेगुलर आ रहा है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट YouTube Income से ही मैंने बाइक ली है। कैसे ली है? मैंने Affiliate marketing किया, अमेजॉन का Affiliate marketing किया। मेरे मेन चैनल में हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Affiliate marketing का लिंक होता है। आप जो भी मुझे हमेशा सपोर्ट करते हो, मेरे सब्सक्राइबर फ्रेंड, मुझे सपोर्ट करने, जेन्युइन सपोर्ट करने वाले लोग मेरे चैनल की लिंक पे क्लिक करके अपनी कोई भी शॉपिंग करते हैं या जिनको वो प्रोडक्ट चाहिए वो प्रोडक्ट भी बाय करते हैं, उसमें से मुझे थोड़ा बहुत कमीशन मिला। कभी 2000, 3000, 4000 ऐसा मुझे मिलते गया, हर महीने पेमेंट मुझे मिलते गया। तो उसी से मैंने ये इंस्टॉलमेंट भरी है। ये सारी इंस्टॉलमेंट 2000, 3000, 2000, 3000, 3000 ऐसे इंस्टॉलमेंट में भरता गया। फिर लास्ट में मेरा 20,000 बचा था। 20,000 पेमेंट मेरा लोन बचा था लास्ट में। अभी कोरोना वायरस की वजह से सारा कुछ बिजनेस स्टॉप हो गया। और लास्ट का जो मेरा यूट्यूब का पेमेंट मैंने कहा ना अठारह महीने से मुझे नहीं मिला, तो वो एक टाइम पे मिल गया one lakh thirty eight thousand rupees. तो ये लास्ट में मैंने ट्वेंटी थाउजेंड भी पूरा क्लीन कर दिया। और मेरे को एक साल और मैं चाहता तो वो लोन चुका सकता था, लेकिन ये पूरी इनकम मेरी YouTube Income है। YouTube Income मतलब यूट्यूब की वजह से Affiliate marketing भी मैंने किया बीच में, तो उसके थोड़े बहुत इंस्टॉलमेंट भरे गए। बाकी लास्ट का जो मेरा एक पेमेंट था ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़, वो भी YouTube Income से ही मेरा सॉर्ट आउट हो गया। और मैं चाहता तो इसकी वीडियो बनाऊँ नहीं बनाऊँ, बट मैंने सोचा कि चलो लोग, कुछ लोग हैं, कुछ चैनल जो है जो हमारे वीडियोस देखते हैं तो वो भी थोड़ा बहुत मोटिवेट हो जाएंगे। तो ये बैंक का जो है ना, ये है, इसका नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट है कुछ। और उसके बाद में मैं आपको आरसी बुक भी दिखाता हूँ। तो जाने दो, आरसी बुक पे मेरा एड्रेस वगैरह होगा, तो उस पर अभी बैंक का नाम है। अभी ये लेटर मैं दाऊँ दिखाऊंगा, दो तीन हज़ार रुपये खर्चा होगा। आ, मुझे इंश्योरेंस भी निकालना है। उसके बाद में आरसी बुक पे भी जो बैंक का नाम आता है ना, तो वो भी रिमूव हो जाएगा। तो बस यही है, बाइक लिया मैंने YouTube Income से और मुझे दो महीने हो गए दोस्तों। ये पच्चीस आठ को मैंने लोन क्लियर किया था, पच्चीस आठ, ओके। तो दो महीने पहले ही मैंने लोन क्लियर कर दिया। मैं सोच में था कि वीडियो बनाऊं नहीं बनाऊं, बट कुछ लोग मोटिवेट होंगे, यूट्यूब में जो वीडियोस बनाते हैं तो उनके लिए भी काफ़ी अच्छा रहेगा। तो बस दो महीने से, और मैं अभी ये ये जो दो महीने से मेरा लोन क्लियर हो गया, बट ये मैंने एनओसी जो है ना बैंक का वो अभी लेके आया हूँ। उसके बाद में ये जो आ, पूरा जो बैलेंस शीट वगैरह होता है ना, जो भी कितना लोन हुआ, मेरे को ग्यारह हज़ार रुपये इंटरेस्ट ये देखिए सर, फिफ्टी एट थाउजेंड रुपीज़ मेरा लोन था और इलेवन थाउजेंड मैंने इंटरेस्ट दिया है दो साल का, कोई दिक्कत नहीं। वो इलेवन थाउजेंड भी मेरा YouTube Income से ही गया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो बस यही है, यूट्यूब पे अगर काम कर रहे हो तो पेशेंस रखना पड़ेगा। अब ये नया चैनल है, साठ वीडियोज इसके ऊपर आ गई है, एक रुपया इससे नहीं मिलेगा। और भी मैं एक दो साल, एक आध साल तक काम करूंगा तब जाके इससे थोड़ा बहुत इनकम शुरू होगा। तो बस यही है, पेशेंस रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यूट्यूब पे। और कैटेगरी आपकी कौन सी है, मेरी लॉन्ड्री की कैटेगरी थी तो मुझे ग्रो होने में तीन साढ़े तीन साल लग गया। अभी मैं दूसरे कैटेगरी के वीडियोस बना रहा हूँ या सभी कुछ जो भी मैं करता हूँ लॉन्ड्री बिजनेस को छोड़ के एक्टिविटीज़, तो उससे रिलेटेड वीडियो बना रहा हूँ और इसका रिस्पॉन्स मुझे काफ़ी अच्छा मिल रहा है कंपेयर टू लॉन्ड्री बिजनेस वाला चैनल। तो बस यही है, इस पे भी हम ज़्यादा मेहनत करेंगे दोस्तों, अच्छे से अच्छा कंटेंट लाएंगे और आप लोगों का सपोर्ट चाहिए दोस्तों। तो बस ये वीडियो यही तक थी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर कीजिए और नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। नीचे लाल कलर का बटन है उसको क्लिक कर देना, उसके बाद में बेल आइकन आएगा उसे भी क्लिक कर देना। और हाँ, मेरा साढ़े तीन सालों का यूट्यूब का एक्सपीरियंस है। वो बात अलग है कि हमारा चैनल ज़्यादा ग्रो नहीं हुआ, वो मेरी लॉन्ड्री कैटेगरी के वजह से, बट मुझे अच्छा खासा अच्छा खासा एक्सपीरियंस है यूट्यूब के वीडियोज़ के बारे में और यूट्यूब के बारे में स्पेशली। तो आपको अगर कोई क्वेश्चन होगा यूट्यूब से रिलेटेड या आप मुझे समझते हो कि मैं कुछ आंसर आपको दे पाऊंगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं डेफिनेटली आपको आंसर दूंगा दोस्तों। तो जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम, धन्यवाद दोस्तों।